Hello everyone, welcome to my YouTube channel Learn With Khwahish. तो कैसे हैं आप सभी? Today in this video मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ class nursery hindi syllabus session जो है हमारा 2024 एंड 25 है। इसमें nursery class में जो भी टॉपिक बच्चों को आने चाहिए वो सारे टॉपिक्स मैं इसमें आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें और पूरा देखें ताकि आपको सिलेबस अच्छे से समझ में आए। उन पेरेंट्स के लिए हैं जो बच्चों के अभी nursery में एडमिशन कराने जा रहे हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो होने वाली है ये। तो यहाँ पर जो फर्स्ट टॉपिक है वो प्री राइटिंग स्ट्रोक्स के। बच्चों की nursery में प्री राइटिंग स्ट्रोक्स आते हैं, इंग्लिश में भी आते हैं और हिंदी में भी आते हैं। तो इस तरीके से बच्चों के साथ आपको प्रैक्टिस करनी है स्ट्रोक्स की, जिसमें standing, sleeping, slanting, curve, zigzag और कर्व वाली लाइन को लेकर और स्लीपिंग और स्टैंडिंग लाइन को लेकर सारी लाइन्स बच्चों को सिखाई जाती हैं। आफ्टर फिनिश द लाइन्स बच्चों को कुछ एक्टिविटी कराई जाती हैं, जिसमें आता है tracing, then clay activity, tear and pasting, जहाँ पेपर को बच्चों को टीयर करना है, पेस्ट करना है, कलरिंग आते हैं, बच्चों को ऑब्जेक्ट दिया जाता है। ये सारी चीज़ें बच्चों की राइटिंग से पहले आती हैं ताकि बच्चा अच्छे से राइटिंग के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सके। बच्चों की मसल्स के लिए, मस जो हैंड मसल्स होते हैं उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं ये सारी एक्टिविटी। तो ये सारी एक्टिविटी मैं आपको शेयर करूँगी। उसके साथ बच्चों का जो मेन फोकस होता है, किया जाता है बच्चों पर, वो स्वर पे किया जाता है, क्योंकि अ, स्कूल के अकॉर्डिंग कुछ स्कूल व्यंजक भी सिखाते हैं और कुछ क्या करते हैं सिर्फ स्वर पे ही बच्चों का ज़्यादा फोकस करते हैं ताकि बच्चों को स्वर अच्छे से क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर क्या करना है, बच्चों को आ से लेके आ तक स्वर सिखाना है, जिसमें पहचान, स्वर को पढ़ना, देखकर लिखना हो गया, मिलान की टॉपिक, दो एक जैसे ऑब्जेक्ट होंगे या अक्षर होंगे, बच्चों को उसको मिलाना है, खाली स्थान भरने को देना है बच्चों को, चित्र देखकर बच्चा क्या करेगा, लिखेगा। अक्षर, पहला जो अक्षर होता है, जैसे अनार की चित्र है तो बच्चों को आर लिखना है। फिर अक्षर छांटना, बहुत सारे अक्षरों में से जो भी पर्टिकुलर अक्षर आप बोलते हैं बच्चों को, बच्चों को वो छांटना होता है। देन अलग अक्षर पे गोला लगाना, ऑड वन आउट का कॉन्सेप्ट है। अक्षर क्रम यानी सही क्रम में बच्चों को लगाना अक्षरों को। हिंदी कविताएं आ, आती हैं बच्चों के और स्वर याद करना। इसके साथ साथ व्यंजक भी बच्चों को ओरली सिखाए जाते हैं। तो ये जो फर्स्ट, ये जो ऊपर के टॉपिक है, ये सारे बच्चों को हम एक्टिविटी के थ्रू कराते हैं। उसके बाद ये सब चीज़ें रिटर्न में होती है। पर ऐसा नहीं है कि बच्चों को आपको एक एक करके एक साथ ही सब कुछ कराना है। बच्चों को एक एक करके हर चीज़ धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करनी है ताकि बच्चों का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होता रहे और बच्चे अच्छे से इस चीज़ को सीख पाएँ। तो ये सारे टॉपिक जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, इससे रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वो देख सकते हैं। आगे भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी, उसके साथ साथ जो एक्टिविटीज़ है बच्चों के वो मैं आपको के साथ शेयर करूँगी। और इससे पहले मैंने अपने चैनल पे इंग्लिश और मैथ के सिलेबस शेयर किए हैं, अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के लिंक मैं ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और ये सिलेबस आपके लिए हेल्पफुल होता है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करना, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब करना।
और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। So thank you so much for watching my video. See you in next video. तब तक keep learning and keep teaching.